सर्दी का मोसम सभी को लुबाता है लेकिन यह मोसम तवचा के लिए नई नई परिसानिया भी लेकर आता है खासकर जिन लोगों की तवचा रूखी होती है उन्हें इस मोसम में ज़्यादा परिसानी का सामना करना पड़ता है आम तोर पर लोगों को सर्दी के मोसम में फटे होट और एलियों की समस्या होती है लेकिन जिन लोगों की तवचा बहुत रूखी होती है उनके गाल भी इस मोसम में फटने लगते हैं बाजार में आपको कई अच्छे मोस्टराइजर मिल जाएंगे लेकिन घर के किजने मौजूद प्राकरतिक चीज़ें भी आपकी इस समस्या को कम कर सकती हैं वो चीज़ें कौन सी हैं उन्हें जानने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप सचे भारतिय हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइज जरूर करें तो चली वीडियो सुरू करते हैं रूखे और फटे गालों की समस्या ने सिर्फ कश्ट दायक होती है बलकि इस सचेहरे की खुबसूरती पर भी असर पड़ता है यह समस्या कई करणों से हो सकती है जैसे चेहरे को ठीक से मोस्टरेज ने करना, सूरज की किर्णों के सीधी संपरक में आना, पानी का कम सेवन और मोसम में बदलाव आदी तो चलिए फिर आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही घरेले नुक से बताते हैं जिने अपना कर आप अपने रूखे और फटे गालों को जल्दी से ठीक करके इने और भी खुबसूरत बना सकते हैं सहद करेगा मदद सहद कई ऐसे ओसदिये गुणों से भरपूर होता है जो त्वचा को प्राकर्तिक रूप से मोस्टराइच करने के साथ साथ उसके घाबों को भी जल्दी भरने में मदद करता है फटे और रूखे गालों को ठीक करने के लिए सबसे पहले चेहरे को धोले और फिर तोलिये से पहुँचकर गालों पर सहद लगा लें अब आदे घंटे वाद चेहरे को साब पानी से धोलें अच्छे प्रड़ाम के लिए इस उपाय को रोजा ना दोराएं नमबर टू दूद भी है प्रवावी दूद लेक्टिक एसिट और एलफा हाइड्रोक्षिट एसिट जैसे गुणों से भरपूर होता है ये गुण फटे और सूखे गालों को धीरे धीरे ठीक करने में मदद कर सकते हैं इसके अलावा ये गुण गालों पर चमक लाने में भी सायक हो सकते हैं फटे और रूखे गालों से रहत पाने के लिए रूई से दूद को गालों पर लगाएं और जब यह सूख जाय तो गालों को साफ पानी से धोकर तोलिय से पोच लें इसके बाद गालों पर मॉस्टराजर लगाएं नमब थ्री, नारियल के तेल से मालिस करें नारियल के तेल में फैटी एसिड और बिटामिन E होता है जो गालों को हाइडरे रखने के साथ साथ उन्हें मॉस्टराज भी रखता है फटे और रूखे गालों को ठीक करने के लिए नारियल के तेल के कुछ बूंदे लेकर गालों पर तब तक मलते रहें जब तक कि यह गालों में पूरी तरह से समाना जाए इस प्रिकरिया को नियमित रूप से दिन में कम से कम एक बार करें पर्याप मातर में करें पानी का सेवन रोजाना पर्याप मातर में पानी का सेवन कई समस्चाओं से रहा दिला सकता है फटे और रूखे गालों से रहा दिलाने में भी पानी का सेवन लाबदायक साबित हो सकता है इसलिए जब आप फटे और रूखे गालों के समस्या का सामना करें तो धेर सारा पाने पीने शुरू कर दें क्योंकि dehydration भी फटे और रूखे गालों का एक कारण हो सकता है पाने का 7D हाइडरेशन को दूर करके गालों को खुशूरत बना सकता है तो दोस्तो अगर आपको रूखे और फटे गालों की समस्या है तो आप ये घरेलो नुक से अपना सकते हैं तो दोस्तो ये नुसके आपको कैसे लगे नीचे कमेंट करें हमें जरूर बताना और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए हमायर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्यार लखें जै हिन जै भारत